हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हिरासत में ले लिया जिसके बाद से बाड़मेर के पत्रकारों में रोश व्यापत है मामले को लेकर बाड़मेर के पत्रकारों द्वारा काली पट्टी बांद कर बाड़मेर पुलीस का विरोध किया जा रहा है वही आज सोंवार को बार्मेर के पत्रकारों ने शहर के महवीर पार्क में बैठक का आयोजन कर तै किया के पुलीस के द्वेश्पून का रिवाही से पत्रकार आहत है और राज्यपाल को ग्यापन के माध्यम से बार्मेर S.P. को हटाने की मांग की जाएगी पत्रकारों ने कहा कि चुनाव से पूर बार्मेर एसपी को नहीं हटाया जाता है तो आगामी विधानसबा चुनावों में पत्रकार और उसका परिवार मतदान नहीं करेगा वहीं बाडमेर के पत्रकार आगामी चुनाव में वोटिंग और मदगन्ना की कवरिज भी नहीं करेंगे उन्होंने जिला कलेक्टर को बताया कि बाडमेर SP द्वारा लगातार पत्रकारों को टार्गेट किया जा रहा है उन्होंने पुलीस पर वरिष्ट पत्रकार प्रेमदान देथा के परिजनों को भी परिशान करने का आरोप लगाया पत्रकारों ने बाडमेर SP मनीश अगरवाल को नहीं हटाय जाने पर परिवार सहित, मददान ना करने और चुनाप का कवरिज करने की भी खुली चेतावनी दी है ग्यापन के दोरान इलेक्ट्रोनिक और प्रिंट मीडिया के समस्थ पत्रकार मौजूद थे पत्रकारों को परती है जो उनकी एक मानसिक्ता पत्रकारों के प्रती विवक्त हो रही है उसके कारण वो बार बार पत्रकारों को टार्गेट कर रहे हैं पहले उन्होंने दो तीन पत्रकारों को परिशान किया बिहार जैल तक भेजा जूटे मुकद में बाडमेर में भी उ बाडमेर से जागरुप ٹीवी की रिपोर्ट